Hello and a very good morning to all of you. I welcome you all to Topic Study YouTube channel. And सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए। एंड अगर आपको मेरी वीडियो में कुछ इम्प्रूवमेंट लगे कि हाँ ये इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना daily current affairs तीन दिसंबर का। देखिए जो लास्ट वीडियो अपलोड हुई है ना, जैसे मैंने बहुत कमेंट्स पढ़े थे कि मैम तीस तारीख की वीडियो नहीं मिली या एक तारीख की नहीं मिली, तो एक्सट्रीमली सॉरी, कुछ रीजंस थे, तीन दिन में वीडियोस नहीं दे पाई। तो आपको तीस तारीख, एक तारीख और दो तारीख, इन तीन दिनों की वीडियोस मैं का, के current affairs मैं कवर करवा दूंगी, उसके आप टेंशन मत लेना। एंड हाँ, आज हम स्टार्ट करेंगे तीन तारीख के, तो चलिए शुरू करते हैं। और ये सारी वीडियो आपको रोज़ाना सात से आठ बजे के बीच में मिल जाया करेंगी। और मान लीजिए कभी आपको नोटिफिकेशंस नहीं आते हैं तो आप प्लेलिस्ट में आके भी चेक कर सकते हो। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। एंड एक बात बता दूँ, थोड़े थोड़े कमेंट्स आते हैं कि मैम इस एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है या इस एग्ज़ाम के लिए। देखिए, आप जो भी गवर्नमेंट जॉब एक्सपीरियंस है ना, वो किसी भी तरह का गवर्नमेंट जॉब हो, एकदम बेसिक में आ जाइए या एकदम हाईएस्ट यू पी एस सी में चले जाइए, ये मैंने मैं इसमें सारे तरह के न्यूज़ कवर करती हूँ। तो आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब के एस्पिरेंट्स हैं तो आप इस वीडियो को फॉलो कर सकते हो। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, ई दृष्टि नामक एक सॉफ्टवेयर किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ठीक है, तो ई दृष्टि एक सॉफ्टवेयर है और ये लॉन्च किया गया पीयूष गोयल जी के द्वारा। अब क्वेश्चन ये आती है कि पीयूष गोयल जी कौन है। देखिए, ये हमारे रेलवे रेलवे मिनिस्टर है एंड रेलवे सूचना प्रणाली केंद्र के द्वारा इसे विकसित किया गया है। तो इस ई दृष्टि में होगा क्या, इसके फ़ायदे क्या है? इसका एडवांटेज है कि रेलवे से संबंधित बहुत सारी सूचनाएं मिल जाएंगी। एक दिन का माल, यात्री का कमाई, फ्रेट लोडिंग जो होती है, फ्रेट लोडिंग अनलोडिंग, फिर समय की पाबंदी, इंपॉर्टेंट जितने भी स्कीम्स है उसमें कितने इम्प्रूवमेंट्स होने चाहिए, सार्वजनिक शिकायत, देश भर में ट्रेन की जितनी भी आ, मतलब आग आगम मतलब आगमन है वो आने जाने का इनका टाइमिंग है, फिर रेलवे स्टेशन का विवरण है, इवन कैंटीन तक से ये दृष्टि कनेक्ट है कि मान लीजिए कि कितनी निगरानी में वो जो खाना वगैरह है कैंटीन का वो कितना स्वच्छ है, ये सारी इस निगरानी में होगा। अब जितने देखिए उस उनका भी लाइव स्टेशन पता चल जाएगा, जो रिजर्व can reserve जा रहे हैं पैसेंजर, जो अनरिजर्व कैटेगरी में जा रहे हैं, तो वो सारी चीज़ों का ब्यौरा ये ई दृष्टि के तहत रेलवे मंत्रालय को मिलेगा। ठीक है, ये पीयूष गोयल जी ने लॉन्च किया है जो हमारे रेलवे मंत्री है। और रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं उनका क्या नाम है, उनका नाम भी आप याद रखिए, अश्विनी लोहानी। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं दूसरा क्वेश्चन। विश्व एड्स दिवस कब मनाया गया? तो ये हमने सेलिब्रेट किया है एक दिसंबर को। ठीक है, और ये देखिए नाइनटीन एटी एट में आ, मतलब नाइनटीन एटी एट से हम मनाते आ रहे हैं, तो अभी तीस साल पूरे हो गए विश्व एड्स दिवस मनाते हुए। और ये जैसे कि मैंने कहा कि ये एक दिसंबर को हमने सेलिब्रेट किया है। और इस बार दो हज़ार अठारह का इनका थीम था, मतलब एक विषय था, अपनी स्थिति जाने। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई, हमारे ऑप्शन हो गए सी।
किस शहर में पंद्रहवां भारत स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन दो हज़ार अठारह आयोजित किया गया? मतलब भारत स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का इस बार दो हज़ार अठारह में फिफ्टीन एडिशन मनाया गया है। तो ये किस शहर में हुआ? ये हुई है आपकी नई दिल्ली में। तो हमारे ऑप्शन हो गए ए नई दिल्ली। एंड देखिए ये हमारे जो भारतीय उद्योग परिसंघ है उन्होंने इसे आयोजित किया था और इसमें इनके हेल्थ केयर प्रदान करने के लिए नई नई परिस्थितियां तंत्र बनाने की एक रिपोर्ट जारी की गई है कि कैसे हम हेल्थ केयर को और बढ़ावा दें। इसी बारे में ये चर्चा हुई है कि अच्छी इम्प्रूवमेंट ला सके हेल्थ केयर को लेकर। इस बार का इनका थीम था Indian health care a changing paradigm. और आप ये याद रख सकते हो, देखिए ये जो सम्मेलन हुई थी ये भारतीय उद्योग परिसंघ ने आयोजित करवाई थी और उनके तहत उनके अध्यक्ष है राकेश भारती मित्तल। बस इतनी काफ़ी, इतना सफिशिएंट है, बेसिक्स बस यही था। ये जान रखिए कि ये हुई कहाँ है, ये दिल्ली में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। बच्चों के लिए पहला उन्नत व्यक्तिगत रोबोट लॉन्च किया गया है, उसका क्या नाम है? देखिए ये पहली बार हुआ है कि भारत में बच्चों के लिए एक फ़ोन लॉन्च हुआ है, रोबोट सॉरी एक उन्नत व्यक्तिगत रोबोट लॉन्च हुआ है, है ना। तो इसका क्या नाम है? इसका नाम है मिको टू। याद रखना है। हमारे ऑप्शन हो गए ए मिको टू। ये बच्चों के लिए भारत का पहला उन्नत व्यक्तिगत रोबोट है। चीज़ें क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। किस राज्य में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया गया? हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? ये एक तरह का सबसे उस राज्य का ये सबसे बड़ा फेस्टिवल माना जाता है। ये राज्य है नागालैंड, इसकी राजधानी है कोहिमा। तो ये मनाया गया है नागालैंड में। एंड देखिए वहाँ का ना बहुत ही सम्मानित पक्षी है हॉर्नबिल, उसी के नाम पर ये महोत्सव का नाम भी रखा गया है। तो ये बहुत ही सम्मानित पक्षियों की बिरादरी में आता है, तो हॉर्नबिल महोत्सव उसके नाम पे ही रखा गया है। और देखो ये दस दिन का फेस्टिवल होता है, ठीक है, और हमेशा दिसंबर के पहले वीक से ये स्टार्ट हो जाता है और ये दस दिनों तक मनाया जाता है हॉर्नबिल महोत्सव। ये नागालैंड का बहुत ही प्रमुख त्यौहार है। हमारे ऑप्शन हो गए ये नागालैंड। एंड बहुत ही खूबसूरत ढंग से वो अपने सेलिब्रेट करते हैं इसे। ए तो देखिए दिसंबर का पहले सप्ताह में ये मनाया जाएगा, मतलब एक से दस दिसंबर तक ये चलने वाला है, क्योंकि दस दिनों का ये त्यौहार ही होता है। और इनका इनके पीछे उद्देश्य ये है कि नागालैंड गवर्नमेंट के द्वारा जितने भी वहाँ के राज्य हैं, वहाँ के विभिन्न विभिन्न जनजातियों की जो संस्कृति है, वहाँ के परंपराएं हैं, उनको वो बढ़ावा देना चाहते हैं ताकि वो चीज़ें और आगे बढ़े। इस उद्देश्य को लेकर वो हॉर्नबिल महोत्सव को सेलिब्रेट करते हैं। और नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। नागालैंड दिवस कब मनाया गया है? ये चीज़ें देखिए हो ये हॉर्नबिल महोत्सव और नागालैंड दिवस ना दोनों सेम साथ साथ ही मनाया गया, क्योंकि नागालैंड दिवस जो है ये एक दिसंबर को हर साल सेलिब्रेट होता है।
ठीक है, और ये कब से सेलिब्रेट होने लगा? ये हुआ नाइनटीन सिक्सटी थ्री से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के द्वारा, जब इसे भारत का सोलहवां राज्य घोषित किया गया था, सिक्सटीन। ठीक है, तो नाइनटीन सिक्सटी थ्री में नागालैंड जो है ये सोलहवां राज्य बोला गया था भारत का, तो तब से ये एक दिसंबर से नागालैंड दिवस को सेलिब्रेट किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। इस तरह से आप ये भी याद रख सकते हो कि एक दिसंबर को जो इस बार का सेलिब्रेट हुआ है वो पचपनवा राज्य दिवस इन्होंने अपना मनाया है, मतलब इनके राज्य के पचपन साल पूरे हो गए हैं। वहाँ के मुख्यमंत्री हैं जो नागालैंड के नीफो रियो, इन्होंने इसका अध्यक्षता की, मैंने इसे बहुत अच्छे से इन्होंने अपना सेलिब्रेट किया, पूरे राज्य ने मिलकर मनाया है। दो चीज़ें याद रखनी है, नागालैंड के सी एम है नीफो रियो एंड वहाँ के गवर्नर है ये भी आचार्य। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब आप मुझे एक क्वेश्चन का जवाब दो, नागालैंड से रिलेटेड मैं पूछती हूँ। रंगा, वेट थोड़ी देर में पूछती हूँ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय स्वदेशी फिल्म समा त्यौहार अगले वर्ष किस राज्य में होगा? भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय स्वदेशी फिल्म त्यौहार अगले अगले वर्ष किस राज्य में होगा? तो ये होगा उड़ीसा में। हमारे ऑप्शन हो जाते हैं सी उड़ीसा। ठीक है, देखिए ये होगा उन्नीस फरवरी से बीस फरवरी तक स्टार्ट होगा, भुवनेश्वर में शुरू होगा, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में इसे मनाया जाएगा। जितने भी स्वदेशी समुदायों के सहयोग से, जितने भी स्वदेशी लोग हैं उनके द्वारा ये फिल्मों का, फिल्म कह लीजिए, फिल्मों का एक गैर स्वदेशी फिल्म निर्माताओं द्वारा बनाई गई फिल्मों को कार्यक्रम में दिखाया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इसमें होने वाली है ओवरऑल। तो और इनके गवर्नर कौन है? इनके गवर्नर है गणेश लाल और वहाँ के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये होने वाली है उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। अब आप मुझे एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए, रंगा पहाड़ वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? रंगा पहाड़ वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ठीक है, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, I S S F का सर्वोच्च पुरस्कार ब्लू क्रॉस किन्हें दिया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय shooting sports federation I S S S F का सर्वोच्च पुरस्कार जो होता है ब्लू क्रॉस, ये सबसे ही मतलब जाना माना उनका सर्वोच्च पुरस्कार होता है और ये किन्हें दिया गया है? तो ये देने गया ये दिलाया है अभिनव बिंद्रा जी को। हमारे ऑप्शन हो गए ए अभिनव बिंद्रा। एंड देखिए अभिनव बिंद्रा जो है ना, ब्लू क्रॉस क्या है? ब्लू क्रॉस से ये हमारे पहले भारतीय हैं जो सम्मानित हुए हैं। ये चीज़ें पहली चीज़ याद रखनी है। अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन की एथलीट कमेटी के अध्यक्ष के रूप में आ, ये इनकी उत्कृष्ट भागीदारी के द्वारा के कारण इन्हें ये मिली है। ठीक है, इनका बहुत अच्छा योगदान था एक इनके अध्यक्ष के रूप में, तो अभिनव बिंद्रा जी को ब्लू क्रॉस से नवाजा गया। याद रखिएगा ये पहले भारतीय हैं जिन्हें ब्लू क्रॉस प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं।
किसको राजस्व सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? ये कौन है, कौन से व्यक्ति हैं जो राजस्व सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं? इनका नाम है डॉक्टर अजय भूषण पांडे जी। हमारे ऑप्शन हो जाते हैं सी, डॉक्टर अजय भूषण पांडे। और ये वित्त मंत्रालय में राजस्व सचिव नियुक्त हुए हैं। ये भी आप ध्यान रख सकते हो कि हमारे वित्त मंत्री कौन है, अरुण जेटली जी हैं। एंड इन देखिए ये जो डॉक्टर अजय भूषण पांडे हैं ये हसमुख अधिया इनके पहले थे, ये अपने रिटायरमेंट ले चुके हैं, तो अब डॉक्टर अजय भूषण पांडे नियुक्त हो गए हैं। और ये अभी करंटली भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण जो है इसका सी ई ओ भी है। तो ये सब चीज़ें क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। जॉर्जिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन चुनी गई है? मतलब जॉर्जिया की ये पहली महिला राष्ट्रपति हैं, इनका नाम है सेलोम जूरी चिस चिस्ली। तो ऑप्शन हो जाते हैं ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन दुनिया में पहला देश बन गया है जो दासता के रूप में अनाथ आश्रम में बच्चों द्वारा किए गए कार्यों को अपराध मानता है? देखिए ये दुनिया दे मतलब दुनिया का ही कह लीजिए, पूरी दुनिया का एक ऐसा देश है जो दासता जो कानून होती है उसके रूप में जितने भी अनाथ आश्रम में मान लीजिए जो भी बच्चे होते हैं ना, तो उनके द्वारा किए गए कार्य को ये अपराध मानता है। ये है ऑस्ट्रेलिया। हमारे ऑप्शन हो जाते हैं ए ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने ये कहा है कि दासता के रूप में जितने भी अनाथ आश्रम में बच्चे होंगे अगर उनके द्वारा कोई कार्य करते हुए पकड़ा जाए तो ये अपराध माना जाएगा। तो ऑप्शन क्या है, ए ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस कब मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस हमने सेलिब्रेट किया है अभी अभी दो दिसंबर को। हमारे ऑप्शन हो जाते हैं डी, दो दिसंबर। अब देख लो कि ये अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस मनाने के पीछे उद्देश्य क्या है। तो देखिए दास प्रथा जो थी ना, तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि दास प्रथा क्या है। उसमें क्या होता है कि व्यक्तियों की जो तस्करी होती है, यौन यौन शोषण होता है, बच्चों से जो काम कराया जाता है, ज़बरदस्ती जो विवाह कराए जाते हैं, तो ये सारी सारी चीज़ें हो गई दास प्रथा। तो अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस मनाने का उद्देश्य ये है कि दास प्रथा के जितने भी समकालीन रूप है ना उसे ख़त्म करना है, ठीक है। मतलब जो पीछे की पीढ़ियाँ में जो चीज़ें होते थे वो सारी चीज़ें ख़त्म करना है। और हमारे ऑप्शन हो गए डी। ये दो दिसंबर को सेलिब्रेट हुआ है, ये नाइनटीन एटी सिक्स से ये मनाई जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। किसको संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? यू पी एस सी वाले जितने एस्पिरेंट्स हैं आप तो इसे याद ही रखिए, अगर प्रिपेयर कर रहे हो तो इतनी बेसिक चीज़ें तो जानना जरूरी है। तो देखिए यूपी सॉरी हाँ यू पी एस सी के अध्यक्ष नियुक्त कौन हुए हैं, तो इनका नाम है अरविंद सक्सेना। ये हमारे राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी के द्वारा इस पद पर नियुक्त किए गए हैं। हमारे ऑप्शन हो जाते हैं ए अरविंद सक्सेना जी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। गोवा में कोंकण दो हज़ार अठारह अभ्यास भारत और किस देश के बीच में शुरू हुआ है? अब यहाँ से आ जाते हैं कुछ एक्सरसाइज जो आपको ध्यान रखने हैं। एफकेट सी डी एस वाले आप इस क्वेश्चंस को ध्यान दे सकते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा ही इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
याद क्या रखिए, कोंकण दो हज़ार अठारह किन दो देशों के बीच में हुई? तो ये तो एक हमारा भारत है और कौन है, दूसरा है यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, इन दोनों के बीच में हुई है। कोंकण दो हज़ार अठारह जो है ये नेवी एक्सरसाइज है। देखिए तीन तरह के एक्सरसाइज होते हैं, मतलब एक नेवी की होती है, एक आर्मी की होती है और एक एयरफोर्स की होती है। ये जो कोंकण दो हज़ार अठारह थी ना, ये नेवी एक्सरसाइज थी और ये भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में हुई थी। तो हमारे ऑप्शन हो गए ए यूनाइटेड किंगडम, और ये अट्ठाईस नवंबर को शुरू हुआ था। तो ये कुछ चीज़ें थी, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। संयुक्त अभ्यास कोप इंडिया दो हज़ार उन्नीस भारत और किस देश के बीच में शुरू हुआ है? इसके पहले मैंने आपको क्या क्वेश्चन कराया? इसके पहले मैंने आपको कराया है कि कोंकण दो हज़ार अठारह किन दो देशों के बीच में हुई है। तो ये भारत तो है हमारी, दूसरी क्या थी, यूनाइटेड किंगडम, और ये हुई कहाँ, गोवा में। इसी तरह अब इसमें आप कैसे पढ़िए कि कोप इंडिया दो हज़ार उन्नीस जो है ये किन दे, दो देशों के बीच में शुरू हुआ है। शुरू के मतलब देखिए ये आज ही शुरू होना है तीन दिसंबर को, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को कवर किया है कि ये तीन दिसंबर को ही स्टार्ट हो रहा है। तो ये आपकी होगी हो, कोप इंडिया, ये यू एस ए और इंडिया के बीच में हो रही है। हमारी इंडिया तो है ही और इसके साथ साथ संयुक्त राज्य अमेरिका है। हमारे ऑप्शन हो जाते हैं ए, और ये बारह दिनों का चलने वाला है। ये ट्वेल्थ माने बारह दिवसीय है, यहाँ बारह मिसिंग है सॉरी, तो ये बारह दिनों का होगा, ये ध्यान रखिए। ये ज्वाइन में आपकी संयुक्त अभ्यास है कोप इंडिया दो हज़ार अठारह, इतना ध्यान रखना है। ये भारत और अमेरिका के बीच में होने वाली है, आज से शुरू हो रही है तीन दिसंबर से और ये चौदह दिसंबर तक चलेगी, बारह दिनों की है। और ये आपकी जैसे मैंने कोंकण इंडिया के बारे कोंकण दो हज़ार अठारह के बारे में बताया था कि वो नेवी एक्सरसाइज है, ये आपकी एयरफोर्स एक्सरसाइज है, ये ध्यान रख सकते हो आप। और ये होगा वेस्ट बंगाल में। जैसे कोंकण के बारे में मैंने बताया कि वो गोवा में होगी, ऐसे करके चीज़ें याद रखिए, ईजी होगी। नेक्स्ट है हमारा, भारत दस दस दिसंबर दो हज़ार अठारह से किस देश के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास अभ्यास हैंड इन हैंड आयोजित करेंगे? सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, कोंकण दो हज़ार अठारह, वो हुआ कहाँ, गोवा में हुआ। किन दो देशों के बीच में हो रहा है? कोंकण दो हज़ार अठारह आपकी हो रहा है यूनाइटेड किंगडम और इंडिया के बीच में। पहला क्लियर हो गया। दूसरा हमने क्या पढ़ा, दूसरा हमने पढ़ा कि कोप इंडिया के बारे में पढ़ रहे थे। कोप इंडिया आज से स्टार्ट हो रहा है तीन तारीख से, और डेट नहीं आते एग्जाम में, मैं जस्ट आपको पढ़ा रही हूँ। ध्यान ये देना कि कोप इंडिया दो देश, कौन से दो देश के बीच में हुई है, तो एक तो हमारी इंडिया हो गई, दूसरा हो गया संयुक्त राज्य अमेरिका। इस क्वेश्चन में आपको ध्यान देना है कि hand in hand in hand ये एक्सरसाइज का नाम है, ठीक है, इनका संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम है हैंड इन हैंड। और ये कौन से देश के साथ आयोजित हो रही है, भारत के साथ। तो ये भारत और चीन के बीच में हैंड इन हैंड होगी दस दिसंबर को। सारी चीज़ें क्लियर है। तो ये थे आपके आज के तीन दिसंबर के current affairs. एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe जरूर करिएगा। Thank you.